दोस्तो जिस प्रकार जंगल का राजा शेर होता है उसी तरह अगर बाज को आकाश का राजा कहा जाए तो गलत नहीं होगा क्योंकि दोस्तो बाज में धर्ती पर पाए जाने वाले सभी पक्षियों से बेहद ही अलग खासियत मौजूद होती है जिसके बारे में जानने के बाद आप पूरी तरह दंग रह जाएंगे तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की इस मज़ेदार वीडियो को लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक, शेयर और कमेट करना नभूले साथ ही आपके अपने चैनल रहस एंड नेचर को सस्क्राइब भी कर दे ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे दोस्तो बाज बेहद ही खुकार किस्म का शिकारी पक्षी है जो छोटे-छोटे पक्षियों और जानवरों को आसानी से अपना शिकार बना लेता है बाज के खतरनाक होने का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि जब बाज को कोई शिकार दिखाई पड़ता है तो वो उसका पीछा 350 किलो मिटर की रफ्तार से करता है और यह रफ्तार धर्ती पर पाए जाने वाले सभी पशु पक्षी यहां तक की बुलेट ट्रेन से भी जादा है इस रफ्तार का मुकाबला करने की शमता चील और गिद जैसे विशालकाय पक्षियों में भी नहीं है बाज भले ही चील और गिद के मुकाबले बेहद ही छोटा और कमवजनी होता है लेकिन इसके शरीर की बनावट को कुदरत में इस कदर तराशा है जिसकी खासियत धर्ती पर मौजूद किसी भी पक्षी को मात दे दे जिसकी बदोलत ये जादा देर तक हवा में बिना पंख हिला ही रह सकता है इसके पंखों की खासियत का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि ये एक बार उड़ने के बाद बिना रेस्ट किये पाँच घंटे तक हवा में लगाता रह सकता है यूँ तो हमारी दुनिया में बाजो की 1500 से 2000 प्रजातिया मोजूद है जिसमें से सभी एक दूसरे से रंग और रूप में भले ही अलग होते हैं लेकिन उनकी ताकत और फूर्ती बिलकुल एक दूसरे के समान होती है पर फिर भी उनकी सबसे बड़ी पहचान उनके सीने पर धब्वेदार आकरती होती है जो सभी में मोजूद होती है आप यह देखकर चोक जाएंगे कि बाज केवल कबूतर जैसे छोटे पक्षियों को नहीं बलकि अपने वजन के बराबर खरगोश का भी शिकार करने से पीछे नहीं हटते और थोड़ी सी मशक्कत के बाद ही उसको अपना शिकार बना लेते हैं जो वाकई तारिफे काबिल है अब हम आपको बता दे कि बाज केवल आकाश में ही नहीं उड़ते अपनी ताकतवर मजबूत पेरों की मदद से वे जमीन पर भी बहुत तेजी से दोड़ सकते हैं बाज को जब बच्चों को जन्म देने का समय आता है तब वह अपना घोसला अन्य पक्षियों की तरह केवल पेड़ पर ही नहीं बनाते बलकि अपने ताकत के नशे में चूर ये पक्षी, पहाडों, चट्टानों, जाडियों या कभी-कभी तो ये जमीन पर ही अंडे दे देता है जो उनके लिए बहुत ही परिशानी का कारण बन जाता है क्योंकि जमीन पर पड़े अपने अंडों की रक्षा के लिए उन्हें दिन रात अंडों के पास ही रहना पड़ता है और दोनों माता-पिता अपने अंडे की रखवाली बारी-बारी से करते हैं अगर बात करें इनके ओसतन उम्र की तो इनकी ओसतन जीवनकाल 17 वर्ष के आसपास होता है यह अंटार्टिका को छोड़ कर दुनिया के हर कोने में पाय जाते हैं एसा इसलिए क्योंकि अंटार्टिका के बहुत ही ठंडे होने की वज़े से यह वहाँ सर्वाई नहीं कर पाते और मर जाते हैं तो दोस्तों यह थी धर्ती पर सबसे तेज उर्दे वाले पक्षी बाज की कहानी यह आपको केसी लगी हमें कमेंट करकर जरूर बताईए और एसी ही रोचक और इंटरस्टिंग वीडियो को देखते रहने के लिए आपके अपने चैनल रहसे एंड नेचर को सस्क्राइब कर पास ही बने बेल के आइकन को भी दबा दे ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद